प्रिय विद्यार्थियों नमस्कार। आज आपका गद्य खंड का AAROH भाग दो का हम ये अगला अध्याय लेकर के आए हैं यूट्यूब पर, जिसका नाम है पहलवान की ढोलक। पहलवान की ढोलक जो अध्याय है ये हम ये किसने लिखा है? फणीश्वर नाथ रेणु जी ने लिखा है। किसने लिखा है? फणीश्वर नाथ रेणु। फणीश्वर नाथ रेणु जी को आंचलिक उपन्यासकार भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? आंचलिक उपन्यासकार। आंचलिक उपन्यासकार का अर्थ होता है, उपन्यासकार मतलब उपन्यास लिखने वाला, और उपन्यास आपकी गद्य की एक विधा है। क्या है? गद्य की एक विधा है। जैसे संस्मरण गद्य की विधा होती है, वैसे ही उपन्यास भी गद्य की एक विधा है, यानी कि अ टाइप ऑफ प्रोज है। प्रोज मतलब गद्य। तो आवाज देखते रहना आ रही है कि नहीं। तो क्या है कि हमारी गद्य की ये विधा है, जैसे कहानी होती है वैसे ही एक उपन्यास होता है, जिसका कलेवर बहुत बड़ा होता है, जो बहुत बड़ा मतलब कह सकते हैं कि बड़ी रचना होती है उपन्यास। तो आ, ये क्या है, एक आंचलिक उपन्यासकार है। आंचलिक का अर्थ होता है अंचल की बातें करने वाला। आंचलिक का अर्थ क्या है? अंचल की बातें करने वाला। अंचल का अर्थ होता है ग्रामीण परिवेश, यानी कि गाँव गली देहात की बातों को अपनी रचनाओं में, अपने लेखों में, अपने उपन्यासों में समाहित करने का काम करते हैं फणीश्वर नाथ रेणु जी। इनकी एक रचना है मैला आंचल, जो कि बहुत प्रसिद्ध है। ऐसे ही करके मतलब जो भी वो मैला आंचल जो रचना है वो भी आंचलिक विधा की एक बहुत प्रसिद्ध रचना है। ठीक उसी प्रकार एक आंचलिक परिवेश को समाहित करने वाली एक रचना है, या कहें कि एक आ, एक पाठ है जिसका नाम है पहलवान की ढोलक, जिसमें एक व्यक्ति दिखाया जाता है जिसके बारे में बहुत सारी बातें लिखी जाती हैं, और वो ढोलक बजाने का काम करने लगा, बाद में क्यों करने लगा ढोलक बजाने का काम, और उस व्यक्ति को कई बार कहते हैं ना को, कोई ना कोई बात मन में कचोट जाती है, मन में घर कर जाती है। कई बार आप किसी चीज से परेशान रहें और फिर आप संकल्प ले लें कि हमको अब ये करके दिखाना है, और फिर आप फाइनली उसको करके दिखा ही दें। तो हम कहते हैं ना कि कई बार ऐसे करके लोग कुछ भी कर देते हैं अपने दृढ़ संकल्प की शक्ति से, from the power of determination. इसी चीज को साकार रूप में हमारे सामने पेश करने वाली ये रचना है जिसका नाम है पहलवान की ढोलक, जिसको लिखा हुआ है किसने? फणीश्वर नाथ रेणु जी ने। सबसे पहले देखेंगे कि एक व्यक्ति होता है जो कि बहुत सामान्य था, और जिसके बारे में मतलब गाँव के लोग जिसकी सास को परेशान करते थे, क्योंकि सात वर्ष की उम्र का होते ही वो व्यक्ति क्या होता है, उसकी मतलब माता पिता का देहांत हो जाता है, वो अनाथ हो जाता है। सात वर्ष की उम्र से पहले ही अनाथ हो जाता है। और हुआ क्या था कि सात वर्ष की उम्र में अनाथ हुआ था, लेकिन तब तक उसका विवाह हो गया था। पहले विवाह बहुत जल्दी हो जाते थे। तो अपनी सास के पास रहता था और उसका पालन पोषण उसकी सास ही करती थी। संयोगवश उसकी सास क्या थी, विधवा थी। तो जब सास विधवा थी तो लोग, गाँव के लोग उसको क्या करते थे, पहलवान कर, उसको क्या करते थे, परेशान करते थे। क्या करते थे? परेशान करते थे। एक सेकंड थोड़ा रुकना ना। मैसेज था, आप जो समझे वैसा कुछ नहीं, ठीक है। तो <clears throat> क्या हुआ कि गाँव के लोग उसकी सास को बहुत परेशान करते थे। तो जो वो व्यक्ति था पहलवान, पहले वो पहलवान नहीं था, पहले वो सामान्य सा व्यक्ति था और बाद में पहलवान बनने के लिए उसकी परिस्थितियों ने उसे मजबूर किया। पहले तो वो सामान्य सा लुट्टन था। हाँ, मैं नाम बताना और भूल गया कि नाम क्या था उस व्यक्ति का जिसके ऊपर ये पूरा पाठ लिखा हुआ है। केंद्रीय पात्र कौन है पाठ का, केंद्रीय चरित्र जिसे कह सकते हैं, केंद्रीय पात्र या मुख्य पात्र कौन है? लुट्टन। पहले इसे लुट्टन कहते थे, बाद में लोग इसको सम्मान से लुट्टन सिंह कहने लगे। क्या कहने लगे? लुट्टन सिंह। लुट्टन सिंह बाद में कहना शुरू किया और बाद में वो वही लुट्टन सिंह पहलवान लुट्टन सिंह बन गया। और क्या हुआ कि ये व्यक्ति बड़ा सामान्य था और अ, इसकी विधवा सास को लोग जब परेशान करते थे, लोग जब इसकी विधवा सास को तरह तरह की प्रताड़नाएँ देते थे, तो इसने निश्चय किया कि अब ये पहलवानी सीखेगा, क्योंकि लोगों से बदला लेने के क्या तरीके हो सकते हैं कि या तो आप अपने बाहुबल से बदला ले सकते हैं और या फिर आपके पास बहुत पैसा हो तो पैसा उत्पन्न करना तो उस समय इतना आसान नहीं रहा होगा। उसने निश्चय किया कि अब वो पहलवानी करेगा। तो अब वो गायें चराता, धारोष्ण दूध पीता। कैसा दूध पीता? धारोष्ण दूध। कुछ चीजें लिखी हैं उसके बारे में। एक तो धारोष्ण दूध पीता है, गायें चराता है और कसरत करता है। कसरत का मतलब होता है जिम करते हैं ना, वही कसरत होती है।
ये सब चीजें करता है, तो इससे अपनी भुजाओं को 45 डिग्री फैला करके चलने लगा पहलवानों की तरह, ठीक है ना। तो पहलवानों की वेश में अब वो चलने लगा है और खुद को पहलवान सा मानने भी लगा। और आसपास के कुछ गाँवों में उसकी कीर्ति भी फैल गई और आसपास के कुछ गाँव के लोग उसे जानने भी लगे, लेकिन उसकी ख्याति कुछ गाँवों तक ही अभी सीमित थी, अभी बहुत ज्यादा फेमस नहीं था। लेकिन होता क्या है कि आगे चल करके उसके साथ और भी कुछ एक ऐसे संयोग होते हैं कि एक बार एक बहुत बड़ा दंगल लगने जा रहा था श्यामनगर राज्य में। श्यामनगर राज्य के राजा थे श्यामानंद। तो श्यामानंद के यहाँ एक दंगल होना था, यानी कि बहुत बड़ी कुश्ती होनी थी। और वहाँ पे बहुत सारे देश विदेश के पहलवानों को आमंत्रित किया गया था। ऐसे ही करके पंजाब का एक बड़ा प्रसिद्ध पहलवान था चाँद सिंह, और उसका गुरु था बादल सिंह, वो लोग भी आए थे। वो पूरे देश में प्रसिद्ध पहलवान था, मतलब उसको सब जानते थे। तो उन सबके सामने जब कुश्ती होनी थी तो वहाँ ऐसे छोटे मोटे लुट्टन जैसे पहलवानों को तो मौका नहीं दिया जाना था, लेकिन बड़ी मुश्किल से बहुत निवेदन करके उसको वहाँ पर भी मौका दिया गया। और तब जाकर के उसने बड़ी मुश्किल से जब मौका दिया गया तो उसने अपने आप को वहाँ सिद्ध करके दिखाया। ये सब चीजें आगे हम आपको बताएँगे, लेकिन अभी आज हमारे पास समय नहीं है। तो इसका इसी वीडियो का पार्ट टू हम जब करेंगे तो डिटेल में सब चीजें बताएँगे और इसके क्वेश्चन आंसर भी कराएँगे। और केमिस्ट्री चैंपियंस ऐप पर हमारी हिंदी का जो बैच है वो चल रहा है, और अभी उसमें ज़्यादा कुछ कराया नहीं है क्योंकि बीच में कई दिनों से मैं था नहीं, तो अब ये समझिए कि बिल्कुल शुरुआत से ही मिलने वाला है आपको। तो आप अभी आ जाइए, उसको ज्वाइन कर लीजिए, आपको बहुत अच्छा कंटेंट वहाँ पर मिलने वाला है। और अपनी मेहनत को बरकरार रखिए यूँ ही 2025 में मेरिट में आने का सपना हो, चाहे अच्छे अंक लाने का सपना हो, उसे साकार करने में हम आपकी मदद करते रहेंगे, आपके साथ जुड़े रहेंगे, हमारे साथ आप जुड़े रहिए। और आज चूँकि समय नहीं है, वरना ये पूरा पाठ हम एक वन शॉट लेक्चर में कराते, लेकिन अब एक लेक्चर में कोई पाठ वैसे भी नहीं कराएँगे, क्योंकि धीमे धीमे अब बिल्कुल मतलब थोड़ा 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 पढ़ाई करेंगे, क्योंकि अ, एक एक लेक्चर में एक पार्ट मतलब फिर तो समझ रहे हैं वो थोड़ा स्पीड तेज करनी पड़ती है उसके लिए। इसके लिए हम बिल्कुल धीमी स्पीड से पढ़ाई करेंगे। और अ, अभी इसका नेक्स्ट पार्ट अगले में रखेंगे, क्योंकि कुछ टेक्निकल इशू आ गया जिसकी वजह से, या कहेंगे हमारे पास अभी समय नहीं है, बैच नेक्स्ट आने वाला है। तो अगले सेशन में जब हमारा रिकॉर्ड लेक्चर आएगा उसमें हम इसका जो आ, हाफ एन जो पोर्शन है उसको हम पूरा कर देंगे। तो तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, जुड़े रहिए, थैंक यू सो मच।